खोला हुआ है, DSP small cap mutual fund आपको दिख रहा है। आपको सारी चीजें यहाँ पे ग्रीन में देखने को मिल रही है, इसका मतलब रिटर्न एफडी से ज्यादा ये दे पाता है, कोई रेड फ्लैग नहीं है, एक्सपेंस रेशियो भी ठीक आपको देखने को मिल रहा है। वहीं पे जो एक सिंगल एनएवी का प्राइस चल रहा है एक सौ सत्रह रुपए अस्सी पैसे के आसपास चल रहा है। जो ऑल टाइम हाई रहा है लास्ट पांच साल के अंदर एक सौ सत्ताईस रुपए के आसपास रहा है और जो ऑल टाइम लो रहा है लास्ट पांच साल के अंदर thirty eight point six one rupees के आसपास रहा है। और जो इसने रिटर्न दिए हैं पांच साल के अंदर वो आपको दिए हैं twelve point six six percent के सी ए जी आर से। तो यहाँ पे ये चीज फोकस करने वाली बात है। लास्ट तीन साल के जो रिटर्न है वो आपको thirty nine point one zero के रिटर्न दिख रहे हैं, जो कि काफी अच्छे रिटर्न माने जा सकते हैं क्योंकि सी ए जी आर के रिटर्न है, ये भी आपको ध्यान रखना है। लास्ट एक साल के जो रिटर्न है वो है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के रिटर्न, जो कि मुझे लगता है ऐसा कुछ खास रिटर्न नहीं है। अगर आप देखोगे जो इक्विटी है वो स्मॉल कैप फंड के अंदर है, तो हमें ये पता ही है क्योंकि फंड का नाम ही स्मॉल कैप है। लार्ज कैप का फंड साइज है और एयूएम साइज इनका जो है वो लार्ज आपको देखने को मिल रहा है, जो कि है आठ हजार नौ सौ तिरपन करोड़ के आसपास जो इनका पूल है वो ऑलरेडी बन चुका है। इसके प्रॉफिट भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं, ये मैं आपको एंड ऑफ द वीडियो बताने वाला हूँ, तो वीडियो पूरी देखना जरूरी हो जाता है। वेरी हाई रिस्क के साथ आता है। पहली चीज इक्विटी, दूसरी चीज स्मॉल कैप कंपनियां, तो रिस्क तो आपको हाई देखने को मिलने ही वाला है। तो अब हम ये जानेंगे क्या यही एक ऐसा म्यूचुअल फंड है जो ऐसा परफॉर्म कर रहा है या इसका कॉम्पिटिशन भी ऐसा ही परफॉर्म कर रहा है। तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा पेयर्स। जैसे हम पेयर्स पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको इसके सारे कंपटीशन देखने को मिलते हैं। कौन-कौन इसका मेन कंपटीशन है, निप्पॉन, एसबीआई और HDFC small cap fund इसके मेन कंपटीशन दिख रहे हैं। मतलब सेम तरीके की स्ट्रेटेजी यूज करते हैं, सेम तरीके की कंपनी इनके पास होती है, लेकिन कंपनी सेम होने से रिटर्न सेम होंगे ये नहीं होता। क्यों? हो सकता है मैंने एक एचडीएफसी का शेयर खरीदा, हो सकता है आपने पांच खरीदे हों और एचडीएफसी भागेगा तो आपको ज्यादा फायदा होगा क्योंकि शेयर आपके पास है, वहीं पे नीचे जाएगा तो मुझे फायदा होगा क्योंकि मेरे पास एक ही है। तो इसी वजह से सेम स्ट्रेटेजी के अंदर सेम स्टॉक के साथ भी अलग-अलग म्यूचुअल फंड अलग-अलग रिटर्न लेकर के आते हैं। इसी वजह से अगर आप देखोगे लास्ट एक साल के अंदर जहां पे सबसे ज्यादा रिटर्न आपको कमा करके दिए हैं HDFC small cap fund ने, आपको जो डीएसपी स्मॉल कैप फंड है उसने वन पॉइंट टू परसेंट के आसपास के रिटर्न दिए, जो कि बहुत ही बुरे रिटर्न है। वहीं पे अगर आप तीन साल की भी बात करते हो तो यहाँ पर भी आपको क्लियर विनर nippon India देखने को मिल रहा है forty three point seven nine percent के रिटर्न के साथ, और जो डीएसपी है हमारा म्यूचुअल फंड उसका है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव जीरो। वहीं पे लाइव सीएजीआर की बात, इंसेप्शन जब से ये म्यूचुअल फंड बना है तब से इसने दिया है ट्वेंटी पॉइंट फाइव वन परसेंट का रिटर्न, बाकी सबने इससे ज्यादा रिटर्न दिए। Obviously HDFC small cap fund ने इससे ज्यादा रिटर्न नहीं दिए, इवन दो परसेंट कम ही दिए हैं। तो अगर आप अभी तक की बात करोगे तो मुझे लगता है डीएसपी जो म्यूचुअल फंड एक डिसेंट म्यूचुअल फंड दिख रहा है, यहाँ पे कुछ बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं हो रहा है। लेकिन अब चीजें बदल जाएंगी अगर आप स्कीम को देखते हो तो। जैसे आप स्कीम पे क्लिक करोगे तो आपको एक्सपेंस रेशियो दिखेगा, ये एक मेजर चंक होता है, इसलिए ध्यान से देखना जरूरी है। जो एक्सपेंस रेशियो है इसका वो है जीरो पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास, वहीं पे बाकियों का एक्सपेंस रेशियो इससे काफी हद तक कम है। एक्सपेंस रेशियो भी ज्यादा है, रिटर्न कम है, ये याद रखो।
एग्जिट लोड जो है वो है वन परसेंट के आसपास। एक साल से ज्यादा आप होल्ड करोगे तो एग्जिट लोड पूरा हट जाता है। वहीं पे अगर आप एयूएम साइज की बात करोगे, एसेट अंडर मैनेजमेंट की, तो आप देख सकते हो सबसे कम एसेट अंडर मैनेजमेंट के साथ भी ये आता है, जो कि अच्छी बात भी है बुरी बात भी, कैसे ये भी जानने वाले हैं एंड ऑफ द वीडियो, क्योंकि कंक्लूजन मिलेगा वहां पे, इसलिए वीडियो पूरी देखना जरूरी हो जाता है। अब बात करेंगे पोर्टफोलियो की, क्योंकि क्या होता है ना, म्यूचुअल फंड कई बार अच्छे रिटर्न नहीं दे रहे होते लास्ट एक दो साल से, लेकिन आने वाले टाइम पे काफी अच्छे रिटर्न देते हैं। क्यों? क्योंकि हर एक म्यूचुअल फंड का कहीं ना कहीं साइकिल चलता है। मान लो मेरे पास आज आईटीसी होता तो मैं बहुत ही अच्छे रिटर्न बना करके दे पा रहा होता, लेकिन वही आईटीसी आज से तीन साल पहले तक अच्छे रिटर्न नहीं बना करके दे रहा है। तो इस समय पे आईटीसी अच्छे रिटर्न बना करके दे रहा है, तो जिस म्यूचुअल फंड में आईटीसी होगा वो अच्छे रिटर्न दे रहा होगा। सेम तरीका ही होता है, अगर ग्रोथ स्टॉक आप लोगे तो दो तीन साल तक परफॉर्म नहीं करते, लेकिन एक साल के अंदर ही आपको बहुत अच्छे रिटर्न बना करके दे सकते हैं। इसलिए पोर्टफोलियो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। जब आप पोर्टफोलियो के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे आपको दिख रहा है इक्विटी के अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है अपने पूरे एयूएम का 95.20%, जो कि काफी अच्छा है। इनके पास जो कैश है 4.80%, जो कि अच्छा है। क्यों? अगर मेरे को आज अपनी इक्विटी बेचनी है तो इनको अपने शेयर बेच करके मुझे पैसा नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि भाई मैं तो एक रिटेल निवेशक हूँ, मेरा जब भी मन करता है मैं बेच देता हूँ, जब मार्केट नीचे जाती है मैं डर जाता हूँ, मैं बेच देता हूँ। तो इसी वजह से म्यूचुअल फंड आजकल कैश रखना शुरू कर चुके हैं ऑलरेडी। वहीं पे अगर आप इसके सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करोगे, जो कि एक अगेन इंपॉर्टेंट एरिया हो जाता है, क्योंकि किस सेक्टर में आपका पैसा जा रहा है वो जरूरी है। मान लो आपका पैसा रियल एस्टेट में जा रहा है या फिर मेरा पैसा रियल एस्टेट वाले सेक्टर के अंदर जा रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं वो म्यूचुअल फंड नहीं खरीदूंगा। क्यों? मुझे वो सेक्टर ही नहीं पसंद। मुझे लगता है रियल एस्टेट के अंदर इतना पैसा नहीं बन सकता। अगर मुझे शेयर बाजार के अंदर इन्वेस्ट करना है तो मैं कौन सा सेक्टर पिक करता हूँ? नॉर्मली आईटी हो गया, बैंकिंग हो गया, ये वॉलेटाइल सेक्टर ज्यादा होते हैं, लेकिन रिटर्न भी काफी अच्छे बनते हैं। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन में जो मेन सेक्टर इनका है वो है आयरन एंड स्टील 7.87% का, ऑटो पार्ट के अंदर 7.16%, डाइवर्सिफाइड केमिकल के अंदर है 6.72%, प्लास्टिक प्रोडक्ट्स के अंदर 6.69%, फर्टिलाइजर एंड एग्रोकेमिकल के अंदर है इनका 9%, बाकी सब के अंदर है 64% के आसपास। वो आप जाकर के नीचे देख पाओगे, या यहाँ पे जब क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आप सारी चीज देख सकते हो। अगर सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करोगे तो वेल डाइवर्सिफाइड आपको देखने को मिल रहा है, मतलब अलग अलग जगह पे इन्होंने इन्होंने काफी हद तक इन्वेस्ट करा हुआ है। लेकिन इससे फायदा क्या है, नुकसान क्या है, ये भी आपको एंड ऑफ द वीडियो पता चलेगा। अब बात कर लेते हैं टॉप थ्री stocks जिसके अंदर इन्होंने मेनली पैसा इन्वेस्ट करा हुआ है। 4.9% के आसपास इन्होंने साइंट के अंदर इन्वेस्ट करा हुआ है, अगर मैं प्रोनाउंस सही से कर पा रहा हूं इसको तो। वहीं पे सुप्रजीत इंजीनियरिंग के अंदर इन्होंने 3.66% इन्वेस्ट करा हुआ है। दूसरा है रतन नामी मेटल एंड ट्यूब्स के अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है 3.56% और बाकी चीजें आप जाकर के देख सकते हो। यहाँ पे अतुल ऑटो भी आपको देखने को मिल रहा है, जो कि मुझे लगता है एक अच्छा स्टॉक हो सकता है और काफी सारे अच्छे stocks के अंदर देखने को मिल रहे हैं। और कुछ ऐसे भी stocks हैं जिनके तो मैंने अभी तक नाम भी नहीं सुने हुए हैं, तो उसके बारे में आपको खुद देखना पड़ेगा, थोड़ा एनालिसिस आपको करना पड़ेगा क्योंकि आपका पैसा जा रहा है। HDFC balance advantage fund, इसका जो एक एनएवी प्राइस है वो है तीन सौ बयालीस रुपए के आसपास।
इसका जो ऑल टाइम हाई रहा है वो रहा है 352 रुपीस के आसपास, और जो लो प्राइस रहा है पांच साल के अंदर वो रहा है 142.61 रुपीस के आसपास। वहीं पे जो इसने रिटर्न दी है लास्ट पांच साल के अंदर वो दी है 13.30% के सीएजीआर से, तो सीएजीआर का ध्यान देना थोड़ा जरूरी है। वहीं पे जो तीन साल के रिटर्न है उसके ये है 33.38% के सीएजीआर से रिटर्न। वहीं पे जो लास्ट एक साल के रिटर्न है जहां पे मार्केट ने कुछ रिटर्न आपको नहीं दिया है, वहां पर भी इसने आपको 13.87% के रिटर्न है। मार्केट अगर आप लास्ट एक साल के देखोगे तो माइनस सेवन परसेंट के आसपास का रिटर्न दे रही है। उसके बावजूद ये म्यूचुअल फंड आपको अच्छे रिटर्न कैसे दे रहा है, इसका मतलब इसका पोर्टफोलियो काफी ज्यादा अच्छा है, जो कि हम आगे चल करके देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना जरूरी हो जाता है। वहीं पे अगर आप देखते हो हाइब्रिड टाइप का आपको फंड दिख रहा है, फंड का नाम है बैलेंस एडवांटेज फंड। अगर आप एयूएम की बात करते हो तो एसेट अंडर मैनेजमेंट 51042 सीआर के आसपास दिख रहा है, जो कि काफी बड़ा एयूएम है, लार्ज कैप एयूएम आपको दिख रहा है। वहीं पे वेरी हाई रिस्क के साथ आता है क्योंकि इक्विटी के अंदर 65% के आसपास ये इन्वेस्ट करते हैं, तो जो रिस्क है वो हाई हो ही जाता है। अब बात करेंगे क्या एक्चुअली में अच्छा है, क्या अपने कंपटीशन को ये बीट कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा, क्योंकि हमें तो बेस्ट म्यूचुअल फंड चाहिए। इसके लिए हम क्लिक करेंगे पीएस के ऊपर, और पीएस पे आपको दिख रहे हैं इसके तीन मेजर कंपटीशन। पहले है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, दूसरा है SBI balance and third and third है कोटक बैलेंस एडवांटेज फंड। वहां पे अगर आप देखते हो लास्ट एक साल का रिटर्न इसने सबको बीट करा हुआ, इवन सबसे ज्यादा इवन डबल डिजिट के अंदर रिटर्न दिए हैं, बाकी सबने छह, साढ़े छह, सात परसेंट तक के रिटर्न दिए हैं। तीन साल के अंदर भी इसने सबको अच्छे मार्जिन से बीट करा हुआ है, तो अभी तक इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। रिटर्न्स के नाम पे तो बहुत तगड़ा है। अगर आप लाइफ कैगर की भी बात करते हो साढ़े तेरह परसेंट के आसपास के रिटर्न है, जो कि काफी अच्छे हैं। इसके बाद जो सबसे अच्छे रिटर्न आपको दिख रहे हैं वो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के हैं, जो कि है 12.43, मतलब करीब करीब एक से डेढ़ परसेंट का आपको ज्यादा बेनिफिट दिख रहा है। लेकिन ये तो ठीक है, लेकिन अब आपका मेन क्वेश्चन आना चाहिए कि पैसा कितना देना है, एक्सपेंस रेशियो क्या है, एग्जिट लोड क्या है अगर मैं खरीद के बेचूंगा तो, ये जानना जरूरी है। अगर आपका ये क्वेश्चन है तो आप इसको बहुत अच्छे से समझते हो कि म्यूचुअल फंड काम कैसे करता है। अगर आप स्कीम पे क्लिक करोगे तो स्कीम पे आपको दिख रहा है जो एक्सपेंस रेशियो है 0.88% का, जो कि काफी हाई है। लेकिन अगर आप कंपटीशन से बात करोगे तो वो आपको फिर भी कम दिख रहा है। जो इसका मेन कंपटीशन है, अगर आप majority of the league check करोगे, अगर आप एग्जिट लोड की भी बात करते हो तो 1% के आसपास का एग्जिट लोड है, जो कि एक साल से ज्यादा अगर आप इसका एयूएम होल्ड करते हो जो कि जीरो हो जाएगा। एयूएम साइज जो है वो भी आपको पूरे कंपटीशन में सबसे बड़ा दिख रहा है, मतलब पूल साइज इनका काफी ज्यादा बड़ा है। यहीं पे जो एचडीएफसी बैंक है उसके बैक बाय ये म्यूचुअल फंड काम करता है, एचडीएफसी एएमसी इसको मैनेज करती है। तो इससे ये भी पता चल जाता है कि आने वाले टाइम पे अच्छे रिटर्न दे सकता है और एक स्टेबिलिटी मिली, क्योंकि जो, क्योंकि जो एक ब्रांड वैल्यू है वो भी आती है इसके साथ एचडीएफसी की। अब बात करेंगे पोर्टफोलियो की, क्योंकि हो सकता है इसने पास्ट में तो अच्छे रिटर्न दे दिए, हो सकता है फ्यूचर में ना दे पाए, इसलिए पोर्टफोलियो जानना जरूरी है हमारा। जब आप पोर्टफोलियो पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको डिटेल्स दिखने वाली है। इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ 67.66% के आसपास इक्विटी के अंदर, क्योंकि मिनिमम 65% कर सकते हैं। उन्होंने इक्विटी में अच्छे पैसे इन्वेस्ट करें, इसमें दो राय नहीं है।
सेकंड नंबर की जो इन्वेस्टमेंट है वो है सिक्योरिटीज की। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्होंने 18.6% होल्डिंग ली है, 7.10% की होल्डिंग है जो कि काफी अच्छी है। उसके बाद इनके पास कैश इन्होंने होल्ड करा हुआ है करीब 3.86% के आसपास का। रीट्स इन्वेस्टमेंट है जो कि रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, बाय स्टॉक आप उसकी खरीद सकते हो, तो इस पर ध्यान देने वाली बात है नहीं। अगर इसके ऊपर वीडियो चाहिए कि रीट्स कैसे काम करता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। उसके बाद दो और है, मुझे नहीं लगता इतना कुछ मेजर पोर्टफोलियो साइज उसमें जाता है। लेकिन अब जो इंटरेस्टिंग चीज है, हमने ये तो देख लिया डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, लेकिन कौन से सेक्टर में कौन से स्टॉक के अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा है ये जानना जरूरी है, क्योंकि रिटर्न यहीं से बनेंगे। सबसे पहला जो इन्होंने 18.16% होल्ड करा हुआ है, जो कि इन्होंने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर होल्ड किया था, वो उन्होंने जी सेक्स यील्ड के अंदर डाला है, तो एक अच्छी खासी इनकम वहां से आती है इनकी। सेकंड डाला हुआ है प्राइवेट बैंक्स के अंदर 12% के आसपास एचडीएफसी ने खुद रिटर्न दिए हैं, एचडीएफसी बैंक ने। तो बैंक जो है हाईली अंडर वैल्यूड और ओवरसोल्ड जोन के अंदर चल रहा है, तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस समय पे, तो सही है। पब्लिक बैंक के अंदर 8.75%, पीएनबी अच्छे रिटर्न दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ऑयल एंड गैस मेरे हिसाब से ठीक ठाक है, इसके अंदर मेरा कोई ऐसा कहना देना कुछ है नहीं, मुझे कुछ खास पसंद नहीं है। वहीं पे होम फाइनेंस की बात करोगे, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, ये सारे के सारे आते हैं, मुथूट गोल्ड, ये सारे के सारे आते हैं इसके अंदर, तो अच्छे हैं। फाइनेंस सेक्टर के अंदर इनका मेजर फोकस है जो कि ग्रोथ सेक्टर है, अच्छे रिटर्न मिलेंगे फ्यूचर में इससे, तो मेरे हिसाब से अभी तक सही चल रहा है। लेकिन stocks कौन से हैं ये जानना जरूरी है, तो इसलिए हमें थोड़ा और स्क्रॉल करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको दिख रहा है करंट होल्डिंग, जो टॉप थ्री कंपनी है, पहली एचडीएफसी बैंक, दूसरी आईसीआईसीआई बैंक, तीसरी है एसबीआई बैंक। तो मेनली थ्री बैंक्स स्टॉक आपको दिख रहे हैं इसके अंदर, मतलब ग्रोथ एग्रेसिव stocks के अंदर दिख रहे हैं। तो आपको कॉम्बिनेशन मिल रहा है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मतलब एक डिफेंसिव, एक पर्टिकुलर रिटर्न, वहीं पे एग्रेसिव सेक्टर मतलब बैंकिंग सेक्टर, तो आपको एक वॉलेटाइल सेक्टर, एक हाई रिटर्न वाला सेक्टर और हाई रिस्क वाला सेक्टर दिखता है। तो जो बैलेंस है वो अच्छा मेंटेन हो पा रहा है। उसका कोल इंडिया, एनटीपीसी, आईटीसी, इन्फोसिस जैसे stocks आपको अंदर दिख रहे हैं जो कि मेनली फोकस करते हैं ग्रोथ की साइड, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो ही बताया था। हमने खोला हुआ है Nippon India focus equity fund, इसका जो एनएवी प्राइस चल रहा है सिंगल, वो चल रहा है 82.72 रुपीस के आसपास। वहीं पे जो ऑल टाइम हाई रहा है 92 रुपीस के आसपास, जो लो रहा है 31.15 के आसपास, तो एक डिसेंट प्राइस पे मिल रहा है जो इसका एनएवी है। वहीं पे अगर आप पांच साल के रिटर्न देखते हो तो 10.95 के सीएजीआर से रिटर्न दिए हैं, जो कि मुझे लगता है ज्यादा हो सकते थे, अभी थोड़े कम है। मैं वर्डिक्ट वाले सेक्शन में बताऊंगा अपनी व्यूज ओवरऑल एनालिसिस के बाद। अगर हम तीन साल के व्यू देखेंगे तो यहाँ पे इसने छप्पड़ फाड़ के रिटर्न दिए है 29.47% के सीएजीआर से रिटर्न, तो काफी शानदार रिटर्न है, करीब करीब 30% के रिटर्न है, तो काफी अच्छे रिटर्न है। वहीं पे अगर हम एक साल की बात करेंगे 4.95, जहां पे निफ्टी ने खुद ही कोई रिटर्न नहीं दिया है, इसने आउट परफॉर्म करा है और काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं एज पर निफ्टी के। अगर आप चेक करोगे तो निफ्टी से अगर आप कंपेयर करोगे तो वहीं पे अगर आप देखोगे साइड से ग्रीन है, वहीं पे एक जगह रेड दिख रहा है, सिग्निफिकेंट होल्डिंग है अंडरलाइन, तो कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट ही वॉलेटाइल है, तो यहाँ पे ये चीज है, तो मैं इस समय पे इसको इग्नोर कर सकता हूँ।
इक्विटी टाइप क्या है? फोकस फंड है, ठीक है, जैसे हमको इनिशियल इसके नाम से ही पता है। लार्ज कैप का फंड साइज है तो इससे ये भी चीजें क्लियर हो जाती है कि जो स्टेबिलिटी है वो इस फंड के साथ आती है। वेरी हाई रिस्क के साथ आ रहा है, क्यों आ रहा है? इक्विटी टाइप है तो वेरी हाई रिस्क में ही कंसिडर किया जाता है। अब बात करेंगे इसके कंपटीशन की, तो इसके मेन कंपटीशन आपको एस बी आई एक्सिस और मिराई फोकस फंड देखने को मिलते हैं। क्या ये अपने कंपटीशन को बीट कर पा रहा है? अगर आप देखोगे लास्ट एक साल के अंदर तो इसने कंपटीशन को बहुत ही अच्छे लेवल पे बीट करा हुआ है, जहां पे सबने नेगेटिव रिटर्न दिए हुए हैं, इसने काफी पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। अगर आप लास्ट तीन साल की भी बात करते हो तो तीन साल में भी आपको निप्पॉन इंडिया फोकस फंड अच्छे लेवल पे ग्रो होता हुआ दिखा है। वहीं पे अगर आप लाइफ के अगर की बात करोगे, सिर्फ और सिर्फ मिराई एसेट फोकस्ड फंड ने बीट करा है इससे, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट के आसपास है, तो इतना ज्यादा कोई मेजर दिक्कत नहीं है। शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म और अल्ट्रा लॉन्ग टर्म के लिए भी अभी तक ये हमें सही दिख रहा है। लेकिन जो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज है वो है स्कीम की, तो वो देखना जरूरी है। जब आप स्कीम पे क्लिक करते हो तो स्कीम के अंदर आप देख सकते हो जो एक्सपेंस रेशियो है वो इनका बहुत ही ज्यादा है, one point two one percent के आसपास। अगर आप देखोगे जो एग्जिट लोड है वो एक परसेंट के आसपास, तो कॉमन है। तो क्या एक्सपेंस रेशियो ये जस्टिफाई कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, ये हमें देखना पड़ेगा आगे। लेकिन उससे पहले मैंने जो आपको रिटर्न दिखाए हैं, रिटर्न के हिसाब से अभी तक थोड़ा ठीक लग रहा है कहीं ना कहीं, लेकिन सही है या नहीं आपको एंड ऑफ द वीडियो पता चलने वाला है। तो वीडियो देखते रहो, अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, हम ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। अब चलते हैं पोर्टफोलियो की साइड। पोर्टफोलियो में अगर आप देखोगे 91.55% के आसपास इक्विटी के अंदर इन्वेस्टेड करा हुआ है इन्होंने, कैश इनके पास 7.68% है, जो कि अच्छी स्ट्रेटेजी है। आज की डेट में ज्यादातर म्यूचुअल फंड ये चीज करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे वारंट्स के अंदर 0.77% इसको इग्नोर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैंने आपको इनिशियल लेवल पे बताया था कि इनकी स्ट्रैटेजी क्या है, ग्रोथ इनकी मेन स्ट्रैटेजी है, तो इसी वजह से बैंकिंग के अंदर 15.57% के इन्वेस्टमेंट है, वहीं पे आईटी के अंदर 10.20, मिसलेनियस के अंदर 7.73%, कंस्ट्रक्शन एंड इंजीनियरिंग के अंदर 6.82%, टीवी चैनल एंड ब्रॉडकास्टिंग के अंदर आपको 6.8% दिख रही है। तो मेरे को दो या तीन जो टॉप के, अ, सेक्टर हैं इनके वो काफी अच्छे लग रहे हैं। थर्ड एंड फोर्थ ठीक है, एज सच कुछ बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन जो मेजर होल्डिंग है वो टॉप के थ्री में ही आ गई, राइट। तो ये चीज कहीं ना कहीं अच्छी है। करंट होल्डिंग पैटर्न की, करंट होल्डिंग पैटर्न देखना इसी वजह से जरूरी है क्योंकि देखो जो आगे के रिटर्न मिलने वाले हैं ना वो आपको इनके पास रिटर्न से तो नहीं मिलेंगे, तो इसलिए करंट होल्डिंग पैटर्न देखना जरूरी है ताकि, ताकि आपको पता चले आप खरीद क्या रहे हो, कौन से स्टॉक खरीद रहे हो, कितनी वेटेज है, राइट। करंट होल्डिंग में सबसे ज्यादा होल्डिंग है इनके पास एक्सिस 7.97% के आसपास, देन है Infosys, State Bank of India, ICICI Bank, Reliance, इसके अंदर इनकी मेजॉरिटी ऑफ द होल्डिंग है 5% और 7% के आसपास। एलटीआई आपको दिख रहा है, एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट दिख रही है, HDFC, Coal India, ITC, Zee Entertainment, 3M India, FL India, PVR Limited और ऐसे काफी सारी मेड प्लस और भी हनीवेल ऑटोमेशन, बहुत सारे 30 stocks आपको इनके पोर्टफोलियो में दिखेंगे, जो कि मैं इस म्यूचुअल फंड का लिंक आपको अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाकर के देख सकते हो इसको और आपको समझ आ जाएगा कौन कौन से स्टॉक है। अब हम बात करेंगे कि क्या ये जो कलेक्शन है, इन्होंने जो 30 स्टॉक अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करे हैं ये अच्छे हैं। और ऊपर के 4 stocks को भी आप चेक करते हो तो 4 स्टॉक में आपको ग्रोथ काफी अच्छी दिख रही है। अगर आप उसके बाद की चेक करते हो तो एक स्टेबिलिटी और एक फ्यूचर ग्रोथ, लेट से एस बी आई कार्ड्स है, कार्ड्स इस समय पे अंडर वैल्यूड इंडिया के अंदर, लेकिन ग्रोथ है, हाँ ग्रोथ है, आगे चलकर भी ग्रो होगा, हाँ होगा। H D F C, H D F C जो दिख रहा है हमें, बैंक के नहीं ग्रुप की बात कर रहे हैं इस समय पे, जो कि मर्ज होने वाला है और अनाउंसमेंट हो चुकी है, मर्ज हो जाएगा। तो क्या ये अंडर वैल्यूड है, ओवर अंडर वैल्यूड है? क्यों? क्योंकि आने वाले टाइम पे इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रो कर सकता है, सिक्लिकल बिजनेसेस होते हैं, लास्ट दस साल में इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस ने कुछ नहीं दिया, राइट। तो इसी वजह से यहाँ पे ग्रोथ मिल सकती है। तो अगर आप मेरे, मेरे से पूछो कि इनकी करंट होल्डिंग, तो मुझे काफी अट्रैक्टिव लग रही है, मेरे हिसाब से सही है, मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। तो।